हेलो फ्रेंड्स आज हम लेके आए हैं विलियम सेक्सपीर के कुछ महत्यपूर्ण जो क्वेशन आंसर है यह जो बुक आपकी यूद की है उसके क्वेशन आंसर है चलिए देखते हैं पहला क्वेशन क्या है पहला क्वेशन है हमारा लेकिए ओन सिंग हूम डज मिरेंडा मिरांडा एक्सक्लेम ओ फादर शॉरली दैट इस प्रेट लॉर्ड हाव इट लुक्स अबाउट लेकिए फ्रेंड्स क्वेशन आंसर करने से पहले हमें जो प्ले की अगर समरी याद है तो हम क्वेशन आंसर को एक बहुत अच्छे हो जाती है तो जिससे हमें क्वेशन आंसर देने में बहुत आसानी होती है इसलिए पहले इसकी समरी को आप पढ़ लीजिए और उससे समरी को इंग्लिस में पढ़ने से पर अगर आप हिंदी मीडियम से बिलोंग करते हैं तो हमारे चैनल पर कुछ जो ही सैक्सपियर की जो इसमें है मिरांडा आपकी है टेमपेस्ट में जो दा टेमपेस्ट सेक्सपियर ने लिखा उस ड्रामा से है ठीक है तो मिरांडा क्या कहती है कि यह जो आपका जो यह कुटेशन है यह जो तो यह किसका है यह मिरांडा का है और यह किसमें से है दा टेमपेस्ट से है अब यह किसके लिए कहती है तो इसका आंसर होगा आपका B Ferdinand के लिए कहती है ठीक है अब इसकी यह डिटेव है देखिए On seeing Ferdinand Mirinda exclaims O Father surely that is the spirit lord how it looks about Mirinda charming and graceful girl she is one of the most charming heroines of सेक्स पिर ऊस प्ले दर आप科पेस्ट जो आपकी मिरन्डा थो हीरो नंहीं है कहांनी है वह आप sta प्रॉट अक्ट बेश्ञां आधी रसे सफ्प्र उल्ह Eok Safe Stay न मेट को इनमकूश्ट उसकी है नेक्टि देखिये क्वेस्जिन सब्सकिन is foul and foul is fair जब एक बेद में जब दो वो चुड़ेले आपस में मिलती हैं तो वो यह कहती है इफ music be the food of love play on twelfth night यह जो twelfth night में जब वो कहता है क्या नाम उसका और सीनों होता है जो वहां का जो कहता है कि अगर जो प्यार है वो म्यूजिक है तो उसको बजाते रहों बजाते रहों तो समार बॉन ग्रेट अधर अचीव ग्रेटनेस यह देखिए यह गलत है यह रिचार्ड का नहीं है यह आपका twelfth night का यह जो आपकी twelfth night का है वह देख साम आर बॉन ग्रेट अधर अचीव ग्रेटनेस रिचार्ड शेकेंड यह नहीं इसका दिस लाइन हैस बीन इस पोकन बाई मॉल्वेलियों इन दा फ्लेट वैल्थ नाइट अब इसमें इस से एक वेश्चन क्या बन सकता है कि मॉल वैलियों जो है वह किस प्लेका है फ्रेंड्स आप लोग इसका जो ट्वेल्थ नाइट का जो अधर टाइटर है वह आप कमेंट करके बताईएगा रिटेन बाइब बिलियम सैक्सपेर इट इस अ कॉमेडी सेंटर्स ऑन दा ट्विन्स ओव बॉयला एंड सबस्टियन इसमें दो भाई बहन रहते हैं सबस्ट लाक छीति निविए यह बन सकता है कि जो आपका जो ट्वेल्थ नाइट लिखा गया है उसका मैंसोर्ज क्या है तो इह किसने लिखा था वार्नबे रिखने लिखा था ‫ 거야 a इस सब टाइटल चैनल क्या हूथ दैप साबोल चैनल हमारा आफी से णिटar उसका अपूरा क Link क्या है तो नीक्सट करें ज्यूंट करें हां कि बड़ ईसको थोड़ा से ऊपर कर ला के मद्ेब who is Richard second kills Richard when he hears of Henry's coronation तो इस में क्या है इसमें इसका इसार होगा का पायर्स एक्टाण या देखिये यह ब्लीयं सेक्स्पीयर का एकlection विर्टि니다 प्ले है देखिये सिर्टी प्लेटे विकें पायर्स एक्टाण reviews रिचार्ड वन ही एर्श को रोरनेशन इन दफ्लेट रिचार्ड काद इप्लेगे प्ले सुरी हिस्टी प्ले रीटिन एराउंड फिप्टी नैंटी फाइब लेकिंगे जो सेक्सपियर के जो प्ले है इसमें थोड़ा रिटिन जो इनकी जो डिट मिलती है इसमें थोड़ा एक-दो साल उपर नीचे हो जाता है तो यह यह वी कुशन आसमें एसे भी कुशन आत जो किसकी लाइब पर बेश्ट है यह इंग्लेंड के क्रोनिकल दाउनफॉल एंड़ मसीनेशन आफ इस नोवल्स बिलियम सेक्सपियर थे लिएंट ने थार्टी सेविन प्लेस लिखे थे और फोटी बन फिप्टी फॉर सॉनेट्स लिखे थे ठीक है और प्ले रिचार्ड सेकेंड परफॉर्म एड़ ग्लोब थीएटर ओन त्वैल्फ जून 1631 आपका जो रिचार्ड सेकेंड जो प्ले है वो ग्लोब थीएटर में बारह जून 1631 को परफॉर्म किया गया था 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 हिस्टिकल प्लेस औफ सेक्सपियर कबर दा पीरिड ऑफ इंग्लिस हिस्टी ऑ जो हिस्टी है वो कबर करी जाती है तो उसमें आपको मिलेगा 350 साल की ठीक है इसका आंसर तो पहले ही पता दिया गया है ठीक है नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट कर्शन क्या हूज स्पीज इस यह किसकी स्पीज स्पीच है प्रेजेंट फियर्स आर लैस देन हॉरिवल है यह आपका मेकवेथ का है किसका है यह आपका मेकवेथ का है ठीक है यह जहां तक यह मेकवेथ का अच्छा यह यह पुछा गया यह किसने कहा है तो यह मेकवेथ का ही होगा देखते हैं यह देखी में ने ही कहा था क्या गिविन फैमसिस प्रेजेंट फिर्स आर लेस देन होरिवल इमेजिनेश इस इस पोकन बाइं में इन प्ले में वेथ एक्ट फर्स्ट एंड सीन पर्स्ट इखिए फ्रेंड यह बहुत ही फैमस जो होते न उसमें एक्ट और सीन पूछ ले जा जाद आते हैं तो यह वाला डायलोग क्या यह किसका है यह मेक्वेत का है एक्ट फर्स्ट और सीन सेक थाड का दप्ले में इस ट्रेजडी रिटिन वाई बिलियम सेक्सिर इस अबाउट 1606 यह बिलियम सेक्सपीर की एक्ट त्रेस्ट जो 1606 में लिखी गई है फर्स्ट पॉ 16-13 में इनका फर्स्ट फोलियों निकाला था उसमें यह सब पब्लिस हुए थे दा सूर्स ऑफ दा प्ले इस हॉलिंसेड्स क्रोनिकल्स 1587 देखिए इनके जो टेस्टी की मोश्टली यह इनी से ली गई हॉलिंसेड्स से और इन्हों नहीं लिखा था 1586 में ही रोट प्ले इस मेक वेट एंड ही रोइन ऑफ दा प्ले इस लेडी मेक वेट और एपले का जो हीरो है वह मेंक वेट है और ही रोइन इसकी लेडी में बेटें तो यहां पर फ्रस्ट आप्स न आपका तो ही ए नेक्ट देखिए सौरी यह क्या गया हाँ यह वाला एक मिनट है हाँ यह देखिए फू काल्ड एन अपस्टार्ट क्रों एक सेक्सपीर को अपस्टार्ट क्रों किसने बोला था तो सेक्सपीर को अपस्टार्ट क्रों बोला था किसने ग्रीन ने रोवर्ट ग्रीन ने बोला था एक रोवर्ट ग्रीन is renowned for his connection with William Shakespeare सबसे पहले जो क्रिटिक है जो इन्हों नहीं सबसे ज़्यादा रौवर्ट ग्रीन नहीं की थी अटेक्ट ऑन सेक्सपीर ग्रॉट रॉट ऑफ बिट इनका यह एक पंप्लेट था उसमें इनोंने इस ग्रॉट ऑफ ऑफ बिट नाम का था इसमें इनोंने इनकी प्रिटिक वह अलोचना की थी अपस्टार्ट क्रों दूसरों के नाटा किया जो प्ले भी थे उनको जो साहितिक रचना थे उसको चुरा के और अपने अपना बना लेते थे उसमें थोड़ा सा मोडिफाई करके तो इनका यह इसी लिए उन्होंने यह कमेंट किया था इट इस फॉस्ट रेंस्टु सेक्सपीर इस लंदन ड्रा क्या है हुआ हुँ अमंग दहीरओ ऑसेक्सपीर and प्लेज हैस बीज डिस्क्राइब ऐस मेलओ कली एचे निश्टिक हैबिंग ओड़िबस क्विए अडीपस क्लॉम आपधि कि गाई है तो ओड पस पॉम्प्लेक्स क्या ओता देखिए आपने एपने पड़ा होगा उसमें कि एक होता है कि अपनी एैसा भी टा जिसका अपनी वेटा इसका मा की प्रति थोड़ा अट्राक्शन क्यों होता है तो तो किस्ट कि हम लोगों औरम टा देखक हैं विह और सब्सक्राइब क्यों सबस्क्राइब दिए्ट हैं rice प्रिंस ऑफ डैन्मार्क यह भी पूछा जा सकता है क्वेश्चन की हैं जो हैं वह कहां का प्रिंस है तो यह प्रिंस ऑफ डैन्मार्क है इस ट्रेजडी इन फाइव एक्ट यह पांच एक्ट की ट्रेजडी है रिटीन अबाउट 1599 1601 और पब्लिस इन क्वार्टो एडिशन इन 1603 यह आपका इसमें 1599 से 1601 में लिखा गया था और यह एक क्वार्टो इनका एडिशन जो पब्लिस हुआ था 1603 उसमें यह पब्लिस ह हुगा था सबसे पहले इन cyclonistic theory Oedipus complex denotes the emotion and ideas that the mind keeps in the unconscious by dynamic repressions that constant upon boy's desire to sexuality possess his mother next day which of the following plays of Shakespeare contents the lines what a piece of work is man यह किसका है यह देखिए यह what a piece of man बर्किस मैं इस फ्रेज है यह बिदिनेन मोनोलोग है मोनोलोग दिखी क्या होता है यह किसी मोनोलोग होता है जो अपने आप से ही बोला जाता है ब्रिंस हम्लेट तु राज कर्ट अंग गलिस्टें इन एक्ट सेकंड एक्ट सीन इन विलियम सेक्सपीर पले हम्लेट इस रिफ्लेक्टिव अट फ्र्स्ट अडमिलिग्ड यह अंद दें दिस प्रेंग लिंग्लिंग अन थे human conditions next देखिए नेक्स्ट हमारे किया दे लेट प्लेज अप सेक्सपिर एंड इन जो सेक्सपिर का जो लेट प्ले था वो किस पर एंड होता था दिस हर्मोनी पे देखिए दे लेट सॉरी हर्मोनी पे दा लेट प्लेज अप सेक्सपिर एंड इन हर्मोनी बिल्यम सेक्सपिर ले Interstell and the Tempest. When Dowden argued that Shakespeare's late comedy should be called dramatic romances, he did so because they resemble late medieval and early modern romances as genre in which stories were set across the immensity of space and time. Thus appropriate answer is option A, who made the following sentence neither a werero nor a lander before loan of Lois's worth itself and friend at borrowing does the edge of husbandry. देकि यह बहुत ही famous dialogue का इसको कई बार पूछा जा चुका है, तो यह dialogue आपका जो पॉलिनस है, वह हैमलेट में अपने बेटे ले लेटे से कहता है, इसका बेटे जब वह पढ़ने के लिए जाता है बाहर तो उससे यह कहता है, नाइदर आब औरो यह देखिए, यह इस लाइन, पॉलोनियस एंड कॉंसलर तुकिंग क्लोडियस इन एक्ट फर्स सीन थैड में है, विलियम सेक्सपियर ब्लॉग हैमलेट, इस बाइंडिंग फिर्वेल तो इस सन लेटे लेटे इस लीविग देन्मार्क फॉर फ्रांस, जो लेटे इसका बेटा है किसका पॉलोनियस का वह जाता है कहां वह फ्रेंस को जा रहा है तो इसलिए वह आप कहता है लेटेट एंड इस फिस्टर ओफिल्यार बेटिंग फॉर हिम एड दा हारवर, ठीक है आज 10 ही रखते हैं अगर आप लोगों को यह क्वेशन आंसर अच्छे लगते हैं तो वीडियो कमेंट करके बता दी करेंगे ओके बाइबाइब